नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का द बुक्स क्लब में स्वागत है। मित्रों, आज हम उत्तर प्रदेश की प्रमुख ऐतिहासिक धार्मिक स्थल एवं पर्यटन से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं, जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम के लिए। और ये क्वेश्चन लगातार एग्जाम में पूछे गए हैं। आप देखेंगे भी किस सन में कहां पर पूछा गया है। तो चलिए बिना समय गवाए इसकी शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? आगरा शहर की स्थापना की थी, किसने की थी? बहलोल लोधी ने, फिरोज तुगलक ने, खिज खान ने, सिकंदर लोधी ने। ये पीसीएस मुख्य परीक्षा 2005 में पूछा गया है। इसका जो सही आंसर होगा option number D, Sikandar Lodhi ने। आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? सिकंदर लोधी ने। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलन किया, कहां पर? कन्नौज प्रयाग, प्रयाग थानेश्वर, थानेश्वर वल्लाभी और वल्लाभी से प्रयाग। तो हर्षवर्धन ने जो दो महान धार्मिक सम्मेलन किए, इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक कन्नौज प्रयाग। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी यूपीपीसीएस 2003 में पूछा गया है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव का आयोजन किया जाता है कहां पर? आगरा में, अलीगढ़ में, इटावा में, बाराबंकी में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आगरा में। सुलह कुल उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? आगरा में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अगला। चौरी चौरा किस जिले में स्थित है? ये समीक्षा अधिकारी 2013 में पूछा गया है। A Deoria, B Maharajganj, C Kushinagar और डी गोरखपुर। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D Gorakhpur. Next अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सूची को सम्मिलित कर कूट से सही उत्तर चुने। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। नंबर एक पर है गौतम बुद्ध नगर, दूसरा अंबेडकर नगर, तीसरा संत कबीर नगर और चौथा सिद्धार्थ नगर। अब इसका इसका कनेक्शन कहाँ से है? अकबरपुर, खलीलाबाद, नागौर और नोएडा। तो इसका देख लेते हैं। तो पहले का क्या है? ऑप्शन नंबर एक गौतम बुद्ध नगर का है, ऑप्शन नंबर डी नोएडा, यानी गौतम बुद्ध नगर का है फोर्थ। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? सूची सेकंड के अकॉर्डिंग नोएडा में। और दूसरा है गौतम बुद्ध नगर, गौतम ये गौतम बुद्ध नगर का नोएडा हो गया। और अंबेडकर नगर के कहाँ है? अकबरपुर। कहाँ है? अकबरपुर। और संत कबीर नगर का कहाँ पर है? तो इसका है खलीलाबाद। संत कबीर नगर का है खलीलाबाद। और सिद्धार्थ नगर का कहाँ है? तो ये नौगढ़, नौगढ़ है। सूची को सम्मिलित कर कूट में सही उत्तर में क्या है? गौतम बुद्ध नगर का है नोएडा, अंबेडकर नगर का है अकबरपुर और संत कबीर नगर का है खलीलाबाद और सिद्धार्थ नगर का है नागौर। तो इसका देख लेते हैं कूट में जो कौन सा सही आंसर बन रहा है।
तो इसका आंसर बन रहा है हमारा four one two three, option number C इसका जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नैमिषारण्य तीर्थ किस जनपद में है? उज्जैन में है, मथुरा में है, सीतापुर में है, जबलपुर में। ये भी यूपीपीसीएस 2002 में पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सीतापुर में है। नैमिषारण्य तीर्थ किस जनपद में है? सीतापुर में। अगला, महानिर्वाण मंदिर अवस्थित है यानी स्थित है कहां पर? सारनाथ, कुशीनगर, बोधगया, श्रावस्ती। तो इसका जो सही आंसर होगा option number B Kushinagar. Mahanirvana मंदिर कहां पर स्थित है? कुशीनगर में है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जौनपुर नगर की स्थापना किसकी स्मृति में की गई? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक और अकबर। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, मोहम्मद बिन तुगलक की स्मृति में जो है जौनपुर नगर की स्थापना की गई। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किसे नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है? महोबा, का, काम्पिल्य, कन्नौज और मथुरा। तो इसका जो सही आंसर होगा option number C Kannauj. Kannauj को जो है आ, नगर महोदय श्री के नाम से जाना जाता है। मित्रों अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो लाइक जरूर करिएगा और आप नए हैं पहली बार वीडियो देख रहे हैं अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए क्योंकि ये उत्तर प्रदेश से रिलेटेड जो सीरीज है वो हम आपको लगातार प्रोवाइड कराएंगे। पूरे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड चार वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, पांचवा है इसकी पूरी सीरीज चल रही है। ऐसा ही हमने current affairs जनवरी से लेकर दिसंबर तक हर जो सब्जेक्ट है एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को ही लेके चल रहे हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश का प्राचीनतम जीवांत नगर कौन सा है? अयोध्या, वाराणसी, प्रयागराज, कन्नौज। तो इसका जो सही आंसर होगा option number B Varanasi. Uttar Pradesh का प्राचीनतम जीवांत नगर कौन सा है? वाराणसी है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में कौन सुमिलित नहीं है? स्वागेन स्वागेनपुर, हस्तिनापुर, विंध्याचल, देवा शरीफ। अब इसका कहाँ से कनेक्शन है, किस जनपद से है, तो देख लेते हैं। पहले का श्रृंगेरपुर, इसका कनेक्शन किससे है? तो इसका है हमारा बांदा से है, जो कि ये गलत है। क्या कह रहा है इसमें निम्न में कौन सुमिलित नहीं है? तो श्रृंगेरपुर बांदा, ये जो कि गलत है। बाकी हस्तिनापुर मेरठ, विंध्याचल मिर्जापुर में है और देवा शरीफ बाराबंकी में है। तो इसमें ए नंबर जो है हमारा गलत है, जो कि सुमिलित नहीं है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है, कहाँ पर? फतेहपुर में, कलियर में, देवा शरीफ में, गढ़मुक्तेश्वर। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी देवा शरीफ में जो है संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। सूची फर्स्ट व सूची सेकंड सुमिलित कीजिए और उत्तर चुनिए।
दसवांतर मंदिर, बाबा सोमनाथ मंदिर, ऋगी ऋषि का मंदिर और बारहा भगवान का मंदिर। अब ये किस जनपद में है मंदिर, इसको देख लेते हैं। तो इसका जो है पहले का है दसवांतर मंदिर, ये कहाँ पर है? झांसी में है। दसवांतर मंदिर कहाँ पर है? ये झांसी में है। दूसरा है बाबा सोमनाथ मंदिर, ये जो है हमारा देवरिया में है। बाबा सोमनाथ मंदिर कहाँ पर है? देवरिया में। और ऋगु ऋषि का मंदिर कहाँ पर है? तो ये फर्रुखाबाद में है। और बारहा भगवान का मंदिर कहाँ पर है? तो ये एटा में है। दसवांतर मंदिर कहाँ पर है? झांसी में। बाबा सोमनाथ मंदिर कहाँ पर है? देवरिया में। और ऋगु ऋषि का मंदिर कहाँ है? फर्रुखाबाद में। और बारहा भगवान का मंदिर कहाँ पर है? एटा में। तो इसका कूट में देख लेते हैं कौन सा आंसर बन रहा है। तो इसका जो सही आंसर है option number B four three two one. Next अगला देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ कौन है? देवी पाटन, कौशाम्बी, कुशीनगर, सारनाथ। तो इसका जो सही आंसर होगा, आंसर नंबर होगा इसका बी, कौशाम्बी। कौशाम्बी जो है उत्तर प्रदेश में जैन जैन व बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, जौनपुर शहर की स्थापना किसने की थी? मोहम्मद तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, इब्राहिम शाह सरकी और सिकंदर लोधी। तो इसका जो सही आंसर होगा option number B, Firoz Shah Tughlaq ने जो है जौनपुर शहर की स्थापना की थी। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, वह प्राचीन स्थल जहां साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया था, वह कहां पर है? अभिच्छित, हस्तिनापुर, काम्पिल्य, नैमिषारण्य। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, नैमिषारण्य में जो है संपूर्ण महाभारत का वाचन किया गया था। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। नेक्स्ट है, किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? आगरा को, प्रयागराज को, जौनपुर को, लखनऊ को। तो जो है जौनपुर को आ, भारत का सिराज कहा जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। <coughs> महर्षि वाल्मीकि का आश्रम था श्रावस्ती में, बिठूर में, कालपी में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बिठूर में। महर्षि वाल्मीकि का आश्रम कहाँ था? बिठूर में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, सूची फर्स्ट व सूची सेकंड को सुमिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो देख लेते हैं सूची और मंदिर कहाँ पर है। कनक भवन कहाँ पर है, काम कामदागिरी कहाँ पर है, कल आ, कलजर दुर्ग और देवा शरीफ। तो इनके जनपद कहाँ ये देख लेते हैं। तो आ, सबसे पहले कनक भवन, कनक भवन कहाँ पर है? ये अयोध्या में है, ठीक है। और इसका फिर उसके बाद कमतगिरी कहाँ पर है? ये हमारी चित्रकूट में है। और कालिंजर दुर्ग कहाँ पर है? तो ये बांदा में है। और देवा शरीफ कहाँ पर है? हमारा बाराबंकी में है। कनक भवन अयोध्या में है। कमतगिरी कहाँ पर है? चित्रकूट में है। कालिंजर दुर्ग कहाँ पर है? तो ये बांदा में है। और देवा शरीफ हमारा बाराबंकी में है। तो देख लेते हैं इसका जो कूट में सही आंसर क्या होगा, four three two one, option number B इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उदयन वास दत्ता की कथा संबंधित है किससे? श्रावस्ती से, कौसंबी से, मथुरा से, महिष्मती से। तो उदयन वास दत्ता की कथा का जो संबंध है वो कौसंबी से है। कहाँ से? कौसंबी से। ये भी यूडीए 2006 में पूछा गया है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। उदयन वास दत्ता की कथा संबंधित है किससे? श्रावस्ती से, कौसंबी से, मथुरा से, महास्मृति से। तो वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, ऑप्शन नंबर बी कौसंबी से है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। संत कवि मूलक दास थे अयोध्या के, आगरा के, सी कांडा कौसंबी के, काशी के। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कांडा कौसंबी के। संत कवि मूलक दास कहाँ के थे? एक कौसंबी के थे, जिसे कांडा भी कहते हैं। पीसीएस मेंस स्पेशल 2008 में पूछा गया। सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, लगातार पूछे जा रहे हैं। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स कॉलेज स्थित है कहाँ पर? आगरा में, प्रयागराज में, गोरखपुर में, लखनऊ में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लखनऊ में। गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज कहाँ स्थित है? लखनऊ में है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। कौसंबी स्थित स्थित प्रभासीगरी स्थल का संबंध है बौद्ध से, जैन से, शैव से, वैष्णव से। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जैन से। कौसंबी स्थित प्रभासीगरी स्थल का संबंध किससे है? जैन से है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग सुमिलित नहीं है? वृंदावन मंदिर मथुरा, जेके मंदिर लखनऊ, विश्वनाथ मंदिर वाराणसी, देवी पाटन मंदिर तुलसीपुर। तो इसका जो सही आंसर है जेके मंदिर, मतलब लखनऊ जो कि कानपुर में है, इसलिए ये सुमिलित नहीं है। ऑप्शन बी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर स्थल नहीं है? आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी, ताजमहल, अकबर का मकबरा। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अकबर का जो मकबरा है ये विश्व धरोहर स्थल नहीं है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। सूची फर्स्ट व सूची सेकंड को सुमिलित कर सही कूट की चुने। कौसंबी में स्मारक और भागनावेश, तो देख लेते हैं कुशीनगर, सारनाथ, श्रावस्ती। तो कुशी नंबर एक छब्बीस में जो है पहले जो कौसंबी है इसका स्थान में स्मारक क्या है? घोषित राम मठ। कौसंबी में स्थान है, स्मारक क्या है? घोषित राम मठ है। कुशीनगर में क्या है? कुशीनगर में है हमारा यह है रामा, रामाभर स्तूप। क्या है? रामाभर स्तूप। कौशाम्बी में है घोषित राम मठ और कुशीनगर में क्या है? रामाभर स्तूप। अगला देख लेते हैं सी, सारनाथ कहाँ है? सारनाथ में क्या है? धामेक स्तूप। क्या है? धामेक स्तूप। अब बचा क्या है हमारा? श्रावस्ती। श्रावस्ती में हमारा क्या है? यह है सेहत सहेत महेत। सहेत महेत क्या है? ये श्रावस्ती में स्मारक है। सूची फर्स्ट और सेकंड के अनुसार जब सम्मिलित करते हैं तो कौशाम्बी में क्या है? स्मारक घोषित राम मठ है। कुशीनगर में क्या है हमारा? रामाभर स्तूप है और सारनाथ में धामेक स्तूप है और श्रावस्ती में सहेत महेत है। इसका कूट का जो सही आंसर है वो देख लेते हैं क्या है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी है, टू, दूसरा, तीसरा और पहला फोर। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश में बौद्ध परिपथ का भाग नहीं है? कपिलवस्तु, कुशीनगर, संकीसा, श्रावस्ती। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संकीसा जो है ये उत्तर प्रदेश में बौद्ध परिपथ का भाग नहीं है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र स्थित है, कहाँ पर है? गाजीपुर में, बलिया, वाराणसी, गोरखपुर। तो इसका जो सही आंसर होगा option number A Ghazipur. Lord Cornwallis के कब्र स्थित है गाजीपुर में। नेक्स्ट अगला, निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? गंगा वाराणसी, गोमती लखनऊ, कोसी गोरखपुर, सरयू अयोध्या। तो इसका जो सही आंसर है, मतलब सम्मिलित नहीं है, वो कोसी गोरखपुर जो कि गलत है। नेक्स्ट अगला, महोदय किसका पुराना नाम है? प्रयागराज का, खजुराहो का, कन्नौज का, पटना का। तो ये है कन्नौज का, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, बेगम सामरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था, माउंट आबू में, नैनीताल में, सरधाना में, कानपुर में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, सरधाना में। बेगम सामरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण कहाँ कराया था? सरधाना में। नेक्स्ट अगला, निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? कबीर पंथियों का पवित्र तीर्थ स्थल मगहर, भगवान बुद्ध का निर्माण स्थल कुशीनगर, संत सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार देवा शरीफ, अट्ठासी हजार ऋषियों के तपस्थली संकीसा। तो इसमें जो सही आंसर है, मतलब जो सम्मिलित नहीं है, गलत है, वो अट्ठासी हजार ऋषियों के तपस्थली संकीसा, ये गलत है। बाकी तीनों कबीर पंथियों का पवित्र स्थल मगहर है, भगवान बुद्ध का निर्माण स्थल कुशीनगर और सूफी संत हाजी अली हाजी वारिस अली शाह की मजार देवा शरीफ में। चौथा हमारा गलत है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, निम्न में से किस जनपद में कालिंजर किला स्थित है? झांसी में, बांदा में, चित्रकूट और जालौन। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बांदा में है।
नेक्स्ट अगला, महर्षि वाल्मीकि का आश्रम ब्रह्मावर्त में स्थित था, जो वर्तमान में कहाँ पर स्थित है? तो इसका बिठूर में, सीतापुर में, प्रयागराज में, वाराणसी में। तो ये बिठूर में है। कहाँ पर है? बिठूर। नेक्स्ट अगला, प्रयागराज स्थित अल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण किया गया है। किसके नाम पर? भगत सिंह के नाम पर, चंद्रशेखर आजाद के नाम पर, सुभाष चंद्र बोस के नाम पर, मोतीलाल नेहरू के नाम पर। तो इसका जो सही आंसर है option number B Chandrashekhar Azad के नाम पर। नेक्स्ट अगला, विख्यात भारत माता का मंदिर स्थित है लखनऊ में, वाराणसी में, प्रयागराज में, मेरठ में। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी वाराणसी में। विख्यात भारत माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? वाराणसी में है। नेक्स्ट, कल्पी नगर किस नदी के तट पर स्थित है? गंगा, यमुना, नर्मदा, कृष्णा। तो इसका जो सही आंसर होगा option number B Yamuna. Yamuna नदी जो है, कल्पी नगर किस नदी के तट पर है? यमुना नदी के। नेक्स्ट अगला, राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु प्रथम ट्रेवल मार्ट यानी 2015 का आयोजन किया गया था। कहाँ, किसने किया था? अकबर, औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर। तो इसका जो सही आंसर होगा क्या है हमारा? राज्य के पर्यटन को बढ़ावा देने हेतु प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन किया गया था। तो किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था अकबर के द्वारा। किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है हमारा, इसका आंसर हमको लग रहा मिस हो गया है। राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने और प्रथम ट्रेवल मार्ट 2000 का प्रथम का आयोजन किया गया था। मित्रों ये, ये क्वेश्चन जो है छूट गया है अड़तीस और उन्नीस, तो इसको छोड़ देते हैं। इसका ए आंसर ये गलत होगा क्योंकि इसका क्वेश्चन मिस हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं। वाराणसी स्थित वर्तमान विश्वनाथ मंदिर का निर्माण कराया था किसने? रानी अहिल्याबाई ने, हरिश्चंद्र ने, रानोजी सिंधिया ने, काशी नरेश ने। तो इसका जो सही आंसर होगा रानी अहिल्याबाई ने जो है वाराणसी स्थित वर्तमान विश्वनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। नेक्स्ट अगला, महाजनपद काल में अयोध्या निम्न में से किस जनपद की राजधानी थी? तो इसका जो सही आंसर होगा आ, हस्तिनापुर की, कुरु की, कलिंग की, कौशल की। तो कौशल की। महाजनपद काल में अयोध्या निम्न में से किस जनपद की राजधानी थी? कौशल की थी। ने, नेक्स्ट, बहु बेगम का मकबरा कहाँ स्थित है? लखनऊ में, आगरा में, फतेहपुर सीकरी, अयोध्या। तो इसका जो सही आंसर है option number D Ayodhya. Bahu Begum का मकबरा कहाँ स्थित है? अयोध्या में स्थित है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं।
अर्जुन द्रौपदी का स्वयंवर स्थल भेद कुंड स्थित है कहाँ? इटावा, फिरोजाबाद, फर्रुखाबाद, बाराबंकी। तो इसका जो सही आंसर होगा option number C Farrukhabad. Arjun Draupadi का जो स्वयंवर स्थल था भेद कुंड कहाँ पर स्थित है? फर्रुखाबाद में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से किस ऋषि का जन्म व कर्म स्थल बलिया माना जाता है? अगस्त, भारद्वाज, भृगु, गौतम। तो इसका जो सही आंसर होगा option number C Bhrigu. Bhrigu ऋषि जो हैं इनका जन्म बलिया माना जाता है और जन्म व कर्मस्थल दोनों। नेक्स्ट अगला, रूमी दरवाजा कहाँ स्थित है? लखनऊ में, आगरा में, अलीगढ़, फतेहपुर सीकरी। तो इसका जो सही आंसर होगा option number A Lucknow. Rumi Darwaza कहाँ स्थित है? लखनऊ में है। तो मित्रों ये 45 क्वेश्चन थे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे आपके एग्जाम के लिए और ये लगातार पूछे जा रहे हैं, रिपीटेड भी हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कम से कम 10 मित्रों को जरूर शेयर करिएगा, जिससे जो है उनको भी इसका बेनिफिट मिलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।